नमस्कार दोस्तों मैं विनोद और आप देख रहे हैं टेक गुरू विनोद दोस्तों आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ अगर आपकी कोई क्वेरी होती है तो आप कमेंट बॉक्स में लिखिए उसका सलूसर में आपको जरूर दूँगा चलिए विडियो को सुरू करते हैं सबसे पहले आपको जाना है प्ले स्टोर में और वहाँ पर आपको क्या करना है instagram install करना है अगर आपके phone में instagram है तो ठीक है नहीं है तो आपको instagram यहां से install कर लेना है तो यहाँ पे मेरे phone में instagram already installed है तो मैं आपको direct इसको open करके दिखाता हूँ तो यहाँ पे मैंने instagram को open कर लिया है अब यहाँ पे आपको यहाँ पे दो option मिलेंगे Login with Facebook और नीचे option आजाएगा आपका Sign up with email address और phone number तो यहाँ पर मैं करता हूँ Click Sign up with email address and phone number तो यहाँ पर आपको दो option मिल जाएगा एक तो email address से आप sign up कर सकते हैं और एक email id से यहाँ पर मैं select करता हूँ email address तो email address select करता हूँ और मैं इसमें अपना email address डाल देता हूँ तो यहाँ पर मैंने अपना email id डाल दिया है इसके बाद next पर click करते हैं आपको एक email address पर आपके email address पर code आएगा तो उस code को यहाँ पर डालना है और उसको confirm करना है तो यहाँ पर मैं confirmation code डाल देता हूँ जो मेरे email ID पर आया हुगा है code डालने के बाद यहाँ पर next पर click करना है next पर click करने के बाद यहाँ पर option आ रहा है full name और password तो यहाँ पर आपको जो भी Instagram का अपना नाम रखना है उसका आपको full name यहाँ पर डालना है और यहाँ पर password डालना है password ऐसा डालना है जो कि आपको याद रहे तो यहाँ पर password मैंने डाल दिया है अब यहाँ पर continue and sync contact से तो यहाँ पर दो option आपको है continue and sync और contact continue without sync तो यहाँ पर मैं continue without sync पर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर आ रहा है add your date of birth तो यहाँ पर आपको अपना date of birth डाल देना है तो यहाँ पर मैंने डाल दिया date of birth उसके बाद next पर click करना है अब यहाँ पर देखें लिखा हुआ है welcome to instagram तो यहाँ पर देखिए find your find people to follow यहाँ पर next करना है यहाँ पर अपना username आपको change कर लेना है यहाँ पर instagram ने by default username दे दिया है तो इसको आप change कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने username अपना change कर दिया है फिसको next करते हैं next करते हैं यहाँ पर आपका username save हो जाएगा तो यहाँ पे देखिए find facebook friends तो यहाँ पे अगर आपको facebook से connect करना है तो यहाँ कर सकते है otherwise यहाँ पे skip कर दीजे तो मैं यहाँ पे skip कर देता हूँ अभी के लिए तो यहाँ पे option आपको दिख जाएगा add profile photo तो यहाँ से आप add profile कर सकते हैं यहाँ इसको आप बाद में भी कर सकते हैं तो अभी के लिए मैं इसको skip कर देता हूँ फिर उसके बाद यहाँ पे suggestions आ रहे हैं कि आप इनको follow कर सकते हैं तो अभी के लिए आप इनको follow कर सकते हैं तो मैं अभी direct आगे बढ़ता हूँ तो यहाँ पर देखिए मेरा Instagram account जो है create हो गया है अब आपको क्या करना है यहाँ पर देखिए welcome to Instagram यहाँ पर कुछ suggestions दिखा रहे हैं इसको आप follow कर सकते हैं बाकि यहाँ से आप जाके यहाँ पर आ गया आपका account यहाँ पर आ गया तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ यह वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को जादे जादे लाइक और सेयर करिए तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडिय नमस्कार